BMC का टोपिक, V22, G84, राइट हैंड, राइट हैंड, टैपिंग साइकिल, राइट हैंड, टैपिंग साइकिल, एक जो भाई ये सो, सो इसकी लंबाई है, सो इसकी चोड़ाई है, 10 mm की तिकनेस है, इसमें पहले से 5 away है, जो finishing की ये all है, यहांपे 5 away drill हुए थे, फिर finishing boring होके इनके finishing की ये हुए है, इनमें taping करनी है, यह हम गोडे 10, गोडे 1.5 की taping करनी है, यह हमारे पास tap tool है, तो A, B, C, D, E, जहांपे all है, उनकी position हम निकाल लेते हैं, तो देखो, point x और y, coordinate निकालते हैं, अब यहाँ पर point a, b, c, d और e, इनके coordinate निकालते हैं, a point पर देखो, x कितना गया है, यह हमारी x-axis है, और यह y-axis है, a point पर x में कितना गया है, 25, y में 20, b, x में कितना गया है, 75, 25, और y में जितना a था, उतना b है, 20, c point यह को center में है, तो x कितना हो जाएगा, इसका वर्जी निया है, 00, तो कितना हो जाएगा, 50, 25 यह और 25 यह, 50, center में है तो 50, y भी 30a, 20a, कितना हो जाएगा, 50, इसके बाद d point, d point देखो, x में कितना है, 75, और y में, 20a और 60a, कितना हो गया, 80, यह तो इसका coordinate हो गया, जो पहले से वोल हुए है, अब हमें इसमें, 10 गुड़े 1.5 का, पिछ काटनी है, डेड़ की पिछ काटनी है, तो देखो, इसमें जो ओल होगा, वो, 8.5 का ओल हम करेंगे, पहले से ओल 8.5 का है, इसमें tap चलाना है, 10.15 का, तो देखो, राइट हैं टैपिंग साइकिल, पहले एडर लिखते हैं, O001, N1, G40, G49, टूल लेंथ अफसेट, कैंसिल, यहां G80 लगा लो, कैंट साइकिल, कैंसिल, G91, G28, Z0.0 तूल ओम पोजिशन, G91, G28, X0.0, Y0. जोब ओम पोजिशन, M06, T0, 1, G0, G90, G10, G70, XY प्लें, X0.0, Y0.0, Z, G0, G43, टूल लेंथ अफसेट, प्लेस, Z, 10 mm, उपर रोग लो, H1, स्पिंडल आर्पिंग साइकिल, टैपिंग में हमारी जो स्पिंडल आर्पिंग होती है, वो हम कम रखते हैं, तो स्पिंडल आर्पिंग हमने दे दी 300, M03, 3, यह हो गया है, अब इसके बाद हम प्रोग्राम बनाते हैं, A, B, C, D, E पर टैपिंग का, तो G84 का यूज करेंगे, तो देखें, G84 साइकिल, G98 या G99, दोनों में से किसी का यूज करो, इसके बाद G84, राइट हैंड, टैपिंग साइकिल, इसके बाद X, Y, ओल की पोजिशन, X, 25, Y, 20, Z, देखो टैपिंग कितनी करनी हैं, पाँच में था, Z-5, R, रिट्रेक्शन प्लेन, 2 mm, इसके बाद P, ड्वेल टाइम हमने डाल दिया, 1000, फीड, देखो फीड जो होती है टैपिंग में, वो होती है, या फिक्वल टू होती है, पी यन, तो देखो फीड कितनी रखेंगे, या फिक्वल टू पी कितनी है, 1.5 की, और स्पिंडल रपीम कितने रखे हो, यस, यन, तीन सो, तो फीड कितनी हो जाएगी, एक अस्थान बाद दस्मलो, तो फीड हमारी हो जाएगी, चार सो, पचास, यह फीड हो गई, अब देखो इसको समझो क्या है, जी एटी फोर, राइट हैंड, टैपिंग, यह राइट हैंड टैपिंग, साइकिल का कोड है, एक्स वाई, होल पोजिशन, जेट, टैपिंग डैप, कितने में तक, टैपिंग करनी हैं, चार रत्रेक्शन प्रेंग करने में, पी ड्वेल टाइम यप फिल जी नाइटी एट लगाओ या नाइटी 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 फोर जो होता है यह राइट हैंड टेपिंग से के लिए एक्स वाई होल की पोजिशन है जेड होल की डेप्थ एकितनी डेप्थ तक टैपिंग करना है आर है रिट्रेक्शन प्लेन पी ड्वेल टाइम और यह फीड अब देखो वहल की पोजिशन देखो जैसे हमें टैप करना है पहले से ओल है कि इनमें चूडियां काटनी है तो देखो 99 की पोजिशन ये हो गई और 98 की पोजिशन जी 98 और जी 99 जो कि मैंने पिछली क्लास में बता है रिटन टू इनिसियल पॉइंट नाइन टी एट लगा होगे तो टूल रिटन होके कहा जाएगा यहां और 99 लगा होगे तो यहां यह आर अब देखो टैपिंग साइकिन इसमें क्या होता है कि टैप जो हमारा फीड के साथ जाता गुमते हुए यहां से यह 5 mm तक गया इसके बाद यह बोटम पे कुछ समय के लिए टूल हमारा रुकता है ऐसे गुमते हुए गया कुछ समय के लिए बोटम ड्वेल टाइम हमने डाल दिया एक हजार मिली सेकेंड एक सेकेंड रुकेगा उसके बाद टूल जो है इसकी डैरेक्शन रिवर्स हो जाएगी और यह फिर फीड के साथ ही बाहर आता है टूल ऐसे गुमते हुए गया उसके बाद यह डैरेक्शन चेंज होके यह फीड के साथ बाहर आ जाता है और यह टैपिंग टूल जो है इस पे टैप काड़ देते हैं थ्रेड बना देते हैं ऐसे नेस्ट ओल की पोजिशन देंगे यह फीड के साथ अंदर तक जाते हैं गुमते हुए और फिर बोटम पे थोड़ी देर रुपते हैं डूल टाइम जितना पड़ा है उसके बाद डैरेक्शन चेंज होते हुए गुम डैरेक्शन इनके समझे एक बाद यह फीड के साथ जाते हैं गुमते हुए और बोटम पे डूल टाइम जितना पड़ा उतना देर रुखेंगे उसके बाद टूल की जो डैरेक्शन है वो डैरेक्शन रिवर्स हो जाती है जिससे वो इजली बाहर निकलते हैं लेकिन यह वापस निकलते हैं तो फीड के साथ ही बाहर आते हैं रैपिड में नहीं आते हैं नहीं तो यह फ्रेड प्लेन होदाएगी इसके बाद टूल अगर 98 लगाए तो यहां पे और 99 लगाए हैं तो यहां तो जी 84 राइट हैंड टैपिंग साइकिल थ्रेड दो तरह की होती है लेप्ट हैंड और र यहां पे हम कौन सी थ्रेड काट रहे हैं राइट एंड रेड इसके बाद नेश्ट होल की पोजिशन दो एक्स 75 वाई 20 नेश्ट सी पे हम देखेंगे यक से 50 50 इसके बाद D का X देखो X कितना होगा 75 वाई 80 जितना यह उतना यह 80 इसके बाद यहां कोडिनेट निकाले यह 25 वाई 80 एटी फोड राइट हैं टैपिंग साइकिल यह टूल फीड के साथ जाता है बोटम पे रुकता है इसकी स्पीड रुकती है इसके बाद यह जितना डुल टाइम है यहां से उसके बाद इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है यह ऐसे ज आता गुमते हुए उसके बाद रुकता है फिर डारेक्शन चेंज होके यह बार आता है 84 राइट है टैपिंग साइकिल एक्स वाई ओल की पोजिस्टन जेड ओल की डेफ्ट और रिट्रेक्शन प्लेन कितना उपर जाएगा इसके बाद पी ड्वेल टाइम फिर फीड इसक पोजिशन के जी नाइंटीवन जी ट्वेंटीएट एक्स जीरो पॉइंट जीरो वाई जीरो पॉइंट जो बहुम पोजिशन एम जीरो फाइप स्पिंडल स्टोप इसके बाद एम थर्टी प्रोग्राम इंड रिशेट प्रोग्राम इंडों के स्टार्ट होगा तो 84 प्रेड काटने के लिए किसी जो